जब रशिया ने यूक्रीन पर आक्रिमन किया तो एक देश ऐसा था जो सिंगल आंड़ेडली डिफेंडर के तौर पर उबरा जी हम बात कर रहे हैं पोलेंड की और पोलेंड ने अपने दर्वाजे खोल दिये खोल दिये तमाम रेफ्यूजीस के लिए शर्णार्तियों के लि और सबसे ज़ादा पूरे पोलेंड में रेफ्यूजीस थे तो वो यहां पे थे यही वज़ा है कि हम पस्चम छोर में यॉर्प के आए हैं और आपको दिखा रहे हैं यहां के जमीनी हकीकत बात करते हैं क्या विचारदारा थी और कैसे इस पूरे क्राइसिस को हैंडल किया पूरे किया जुरकिंट पूरेस्पट पूरेख में रूसेर ठाप बेसा प्राइब करिकन के रुष्व प्रुज्च युजर फु पर दिर पाफलसे जोवां प्रुष्फजी सुर्फ़ा टिव जूर है तो जुट्वश्वानि की जुट्वाज जुर्स्वीज बाइस In Rosskowkow do accounting that we have this post postISA, because we know we cannot be sure nowadays what many things are happening day-by-day. We estimate that we have a 100.000 refugees who are staying in the private home, private apartment, with the families, who are staying with their colleagues, because Rosskow used to be the city with a lot of Ukrainians, even before the Ukrainian war, the Russian war. And nowadays we also have some social relocation center, we are preparing by the city for the people who have unknown place to stay, एक तम जिस तरह से पहल की है वरोटस्वाब ने यह अपने आप में पूरी यॉरॉप देश के तमाम शेहरों के लिए एक बड़ा उद्धारन के तौर पर और बड़ी मिसाल के तौर पर उब रहा है चली चलते हैं उन जगों पर जहां पर आपको इंसानियत की एक ऐसी मिसाल दिखेगी जो अपने आप में काबले तारीफ है यहां पर लोगों की जजबे और उनके मदद करने की और इंसानियत से भरी जो द्रिनता है उसको हम सलाम करते हैं कैमरे पुसंद परमेंदर शर्मा के साथ मौसमी सिंग रॉटस्वाब आज दा